हेलो एवरीवन, आज हम फिर से एक Numerical डिस्कस करने वाले हैं जो कि Coulomb's law पे ही बेस्ड है, ठीक है। तो सबसे पहले हम देखेंगे कि Numerical क्या कहता है। The electrostatic force of repulsion. अब इतना ही अगर हम देखें जो हमने अभी तक पढ़ा, the electrostatic force of repulsion, इसी से हमारे माइंड में ये स्ट्राइक होना चाहिए कि इसने कहा electrostatic force of repulsion. Force of repulsion कब होती है? जब आपके पास सिमिलर चार्जेस हों, ठीक है। तो यहीं से माइंड में स्ट्राइक होना चाहिए कि इसने फोर्स ऑफ रिपल्शन कहा, दैट मीन सिमिलर चार्जेस हैं, ठीक है। इतना क्लियर हुआ। Between two positively charge ions, ठीक है। आगे क्या कहा? Between two positively charge ion. तो देखो मैंने पहले ही कहा कि फोर्स ऑफ रिपल्शन से ही पता चलना चाहिए सिमिलर चार्जेस हैं। अब सिमिलर चार्जेस यानी पॉजिटिव चार्ज होंगे दोनों या नेगेटिव चार्ज दोनों होंगे। तो इसने कहा between two positively charge ion, यानी दोनों पॉजिटिवली चार्ज आयन हैं, कैरिंग इक्वल चार्ज, और जो चार्जेस हैं वो इक्वल हैं, यानी अगर एक फोर माइक्रोकूलम है तो दूसरा भी फोर माइक्रोकूलम ही होगा, ठीक है। क्लियर। फोर्स ऑफ रिपल्शन लग रही है दो पॉजिटिवली चार्ज आयंस के बीच, ठीक है, और उन, वो जो चार्जेस हैं वो इक्वल चार्जेस हैं, ठीक है, और वो जो फोर्स ऑफ रिपल्शन है वो कितनी लग रही है वो गिवन दिया है 3.7 point seven into ten पर माइनस नाइन न्यूटन, इतनी फोर्स लग रही है उन दो चार्जेस के बीच, ठीक है। When they are separated by a distance of five angstrom, ठीक है, और वो कितनी दूरी पे हैं आपस में वो दो पॉजिटिवली चार्ज आयन, वो भी आपके पास वो डिस्टेंस दिया हुआ है, ठीक है। क्या क्या दिया है? एक तो आपके पास फोर्स दी है, ठीक है, क्या कितनी फोर्स लग रही है और किस टाइप की फोर्स लग रही है वो भी हमें क्लियर है। दोनों सिमिलर चार्जेस हैं, फोर्स ऑफ रिपल्शन लग रही है और फोर्स कितनी लग रही है तो वो भी दिया है, और साथ में डिस्टेंस दिया है। अब निकालना क्या है? अगर हमें फोर्स भी दी है, हमें डिस्टेंस भी दिया है, तो दैट मीन्स आपको आ, या तो चार्ज निकालना पड़ेगा या तो नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन कितने मिसिंग है वो निकालना है, ठीक है। अब इसने कहा इक्वल चार्जेस हैं, लेकिन कितना है वो नहीं बताया है, ठीक है, खाली इसने कहा इक्वल चार्जेस हैं। How many electron are missing, देखो इसने कहा कितने इलेक्ट्रॉन मिसिंग है फ्रॉम ईच आयन से, ठीक है। चलिए इसको करते हैं, कैसे हम इसको अप्रोच करेंगे वो हम देखते हैं। सबसे पहले हमारे पास गिवन क्या दिया था? गिवन दिया था हमारे पास फोर्स, हमारे पास डिस्टेंस दिया था फाइव एंगस्ट्रॉम, और हम जानते हैं वन एंगस्ट्रॉम किसके बराबर होता है, टेन पर माइनस टेन मीटर के बराबर। तो फाइव एंगस्ट्रॉम किसके बराबर आएगा, five into ten पर माइनस टेन मीटर, ठीक है। उसके बाद अगर हम देखें क्वेश्चन हमारा क्या था, हमारा क्वेश्चन कुछ इस तरीके से था, दो पॉजिटिवली चार्ज आयन हैं, इनके बीच डिस्टेंस जो है वो है फाइव एंगस्ट्रॉम का, ठीक है, और ये दोनों जो हैं ये इक्वल चार्जेस हैं। मान लो क्यू और क्यू में मान के चलता हूँ, ये प्लस क्यू प्लस क्यू दोनों पॉजिटिवली चार्ज आयन है, ठीक है। हमें बताता है कि बताओ कितने इलेक्ट्रॉन मिसिंग है फ्रॉम ईच आयन से, ठीक है। तो दैट मीन्स हमें निकालना क्या है, हमें निकालना है नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स। क्या निकालना है, नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन, एन चाहिए हमें। लेकिन ये एन निकलेगा कैसे, उससे पहले हमें ये पता होना चाहिए कि यहाँ पे जो चार्जेस हैं ना वो कितना है। अगर क्यू जो है एन ई के बराबर है तो हम इस एन को लिख सकते हैं क्यू अपान ई के बराबर। इसका मतलब एन तभी निकलेगा, नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन हम तभी निकाल सकते हैं जब हमें क्यू दिया हुआ हो, ठीक है। तो सबसे पहले क्या करेंगे, सबसे पहले क्यू को निकालेंगे, ठीक है। चार्ज कितना है वो निकालेंगे हम, ठीक है। हमारे पास गिवन दिया है फोर्स, डिस्टेंस दिया है five angstrom, angstrom ten power minus ten metre के बराबर, तो लिखा five into ten power minus ten. और कूलम्स ने जो फोर्स का मैथमेटिकल एक्सप्रेशन दिया, वो जो हमने पिछले Numerical में भी डिस्कस किया, वो क्या है, के Q one Q two upon R square. अब हमने कहा इक्वल चार्जेस हैं, अगर इक्वल चार्जेस हैं तो हम उसको क्यू और क्यू मान सकते हैं, ठीक है। मान लो मैंने फॉर एग्जांपल कहा था कि क्यू वन जो है फोर माइक्रोकूलम है, क्यू टू भी फोर माइक्रोकूलम है, तो फोर इंटू फोर हम लिख सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे क्यू वन क्यू टू जो है, तो इसी को अगर मैं लिखूँ फोर का स्क्वेयर, यानी क्यू वन क्यू टू को मैंने क्या स्क्वेयर लिखा, अगर क्यू वन फोर है क्यू टू भी फोर है, तो क्या मैं इसको फोर का स्क्वेयर नहीं लिख सकता, लिख सकता हूँ। तो वैसे मैंने यहाँ पे लिखा के क्यू वन क्यू टू को मैं डायरेक्ट लिख सकता हूँ क्यू स्क्वेयर, अगर इक्वल चार्जेस हैं तो, ठीक है, अपन आर स्क्वेयर। ये मैथमेटिकल एक्सप्रेशन है किसका, Coulomb's law का। अब चलिए वैल्यूज़ पुट करते हैं। अब हमारे पास जो मैथमेटिकल एक्सप्रेशन था वो कुछ इस तरीके से था, F is equal to K Q square upon R square, ठीक है। अब यहाँ पे क्या किया, देखो इस मैथमेटिकल एक्सप्रेशन में क्या किया, यहाँ पे कंफ्यूज नहीं होना। यहाँ पे क्या किया मैंने, इस क्यू स्क्वेयर को इधर ही रहने दिया, इस के अपान आर स्क्वेयर को मैंने इस साइड लाया, ठीक है। देखो एफ इधर ही है और के अपान आर स्क्वेयर को इधर लाओगे तो रेसिप्रोकल होगा, आर स्क्वेयर ऊपर आएगा न्यूमरेटर में और के आएगा डिनोमिनेटर में। अब इसी को आप लिख सकते हो क्या स्क्वेयर इज इक्वल टू, इसको इधर लाओ इसको इधर लो, कोई प्रॉब्लम नहीं इससे, ठीक है। इस तरीके से लिख सकते हैं हम। अब वैल्यूज़ पुट करो, एफ की वैल्यू हमारे पास दी है, कितनी फोर्स ऑफ रिपल्शन लग रही थी, वो फोर्स ऑफ रिपल्शन लग रही थी three point seven into ten power minus nine. R square आपके पास दिया था five angstrom, five into angstrom कितना टेन पावर माइनस टेन के बराबर होता है। अब स्क्वेयर है तो दो बार लिखो इसको। के की वैल्यू आपके पास पता है nine into ten power nine होती है, तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, हम ये जो टेन रेज पर समथिंग है ना, इसको सॉल्व करें। देखो यहाँ पे ten power minus ten, ten power minus ten, ten power minus nine, सब माइनस में है ना, तो ये प्लस होंगे लेकिन साइन माइनस में रहेगी। टेन और टेन ट्वेंटी और नाइन कितना हुआ, माइनस ट्वेंटी नाइन, ठीक है, माइनस ट्वेंटी नाइन हुआ ये सारा। अब ये टेन पावर नाइन जो नीचे है प्लस में, ये जब ऊपर जाएगा ये भी माइनस में जाएगा, ट्वेंटी नाइन और नाइन कितना हुआ, वो होता है थर्टी एट। तो मैंने लिखा ten raise power minus thirty eight, ठीक है। अब ये जो टेन रेज पावर समथिंग है ये सब किसके बराबर है, ten raise power minus thirty eight के बराबर। फिर हमारे पास बचा क्या, थ्री पॉइंट सेवन। इस थ्री पॉइंट सेवन को आप लिख सकते हो थर्टी सेवन अपॉन टेन, क्यों, पॉइंट हटा दो, एक के बाद पॉइंट है तो थर्टी सेवन अपॉन टेन आएगा। फिर आपके पास ये सॉल्व हो गया, ये भी हो गया, ये भी हो गया, बचा क्या फाइव इंटू फाइव, तो ये फाइव इंटू फाइव मैंने यहाँ पे लिख दिया, ठीक है। डिनोमिनेटर में ये टेन पावर नाइन जो था ये भी सॉल्व हो गया था, बचा ये नाइन आपके पास, तो ये नाइन यहाँ पे लिख दिया, ठीक है। अब होगा क्या, ten power minus thirty eight को मैंने यहीं पे लिखा, ठीक है। फाइव इंटू फाइव होता है ट्वेंटी फाइव, ठीक है। ट्वेंटी फाइव को थर्टी सेवन से दोगे तो कितना आएगा, thirty seven into twenty five, ठीक है। थर्टी सेवन, इस ट्वेंटी फाइव को मैं टेन टेन फाइव करके करूँगा, जल्दी जल्दी होगा इससे। कैसे होगा, थर्टी सेवन को इस टेन से देंगे तो थ्री सेवेंटी, इस टेन से देंगे तो थ्री सेवेंटी, ठीक है। फाइव से देंगे तो कितना आएगा, अब थ्री सेवेंटी का हाफ, थ्री सेवेंटी का हाफ कितना आता है, ये आता है वन एटी फाइव, ठीक है। अब इस सबको प्लस करो, ज़ीरो ज़ीरो फाइव, तो फाइव का फाइव लिखा मैंने, सेवन सेवन फोर्टीन, फोर्टीन और एट होता है ट्वेंटी टू, ट्वेंटी टू का टू आएगा, कैरी टू आएगा, three three six seven eight और वन नाइन, नाइन का नाइन आया, नाइन ट्वेंटी फाइव आता है इनको मल्टीपल करके, thirty seven into twenty five को, ठीक है। अब टेन नाइन ज़ा नाइन्टी होता है, ठीक है। तो अब क्या करें, ninety nine hundred twenty five को नाइन्टी से डिवाइड करें, तो इसको डिवाइड करो, नाइन ट्वेंटी फाइव को डिवाइड करो किससे, नाइन्टी से। नाइन्टी टेन ज़ार होता है नाइन हंड्रेड, बचा कितना ट्वेंटी फाइव, ट्वेंटी फाइव होगा नहीं इससे नाइन्टी से, तो ज़ीरो लगा दो, यहाँ पॉइंट लगा दो, ठीक है। नाइन थ्री ज़ार ट्वेंटी सेवन, तो नाइन्टी को थ्री से दें तो टू सेवेंटी होगा, तो टू से कर दो, नाइन्टी टू ज़ार वन एटी, ठीक है। तो कितना बचा इधर, इधर बचा सेवेंटी। अब फिर से नहीं होगा तो इधर ज़ीरो लगा दो, ठीक है। नाइन सेवन ज़ार होता है सिक्सटी थ्री, तो नाइन्टी को सेवन से दें तो कितना आएगा, सिक्स थर्टी आएगा। यहाँ पे माइनस करें तो कितना आएगा सेवेंटी, फिर से ज़ीरो लगेगा, फिर से वही नाइन सेवन ज़ार सिक्सटी थ्री यानी नाइन्टी सेवन ज़ार सिक्स थर्टी, तो वैसे टू सेवन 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 करके आगे चला जाएगा। अब आगे जाने की ज़रूरत नहीं है तो हम लिखेंगे ten point two seven, ten point two seven into Ten power minus thirty eight जो यहाँ पे आपके पास था, ठीक है। अब ये क्या निकला हमारे पास, ये निकला हमारे पास ten point two seven into ten power minus thirty eight, ये निकला क्यू स्क्वायर। यहाँ से आगे का देखेंगे अब, तो देखो यहाँ पे आपके पास क्या था, क्या स्क्वायर था। जब स्क्वायरिंग करोगे बोथ साइड तो रूट और स्क्वायर कैंसिल होगा, तो क्या बचेगा, क्यू। तो इस पे स्क्वायर रूट आएगा टेन पॉइंट टू सेवन, किसका स्क्वायर थ्री पॉइंट टू, और ये ten power minus thirty eight, ठीक है। तो यहाँ क्या आएगा, थर्टी एट की जगह क्या आएगा, नाइनटीन आएगा, ten power minus nineteen coulomb, ठीक है। तो आ, फिर क्या होगा, क्या अब ये हमारे पास ये three point two into ten power minus nineteen coulomb जो है ये क्यू की वैल्यू आई हमारे पास। अब मैंने पीछे कहा था जब आप क्यू निकालोगे तभी आप एन निकाल सकते हो। हम जानते हैं क्यू किसके बराबर है, एन ई के बराबर। तो एन एन जो है वो किसके बराबर होगा, क्यू अपान ई के बराबर। तो क्यू की वैल्यू पुट कर दो, क्यू की वैल्यू क्या आई, three point two into ten power minus nineteen, ठीक है। ई की वैल्यू हम जानते हैं क्या है, one point six into ten power minus nineteen. ये टेन पावर माइनस नाइनटीन, ये ten power minus nineteen cancel, ठीक है। One point six three point two, ठीक है। वन पॉइंट सिक्स को टू से मल्टीपल करें तो क्या आएगा, थ्री पॉइंट टू। तो क्या आया, एन जो है वो किसके बराबर आया, टू के बराबर आया। इसका मतलब नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन जो मिसिंग थे हर एक आयन से वो कितने थे, वो थे टू। कितने थे, two number of electrons miss थे। I hope आप समझ गए होंगे। फिर भी अगर कुछ भी क्यूरी हो कहीं भी तो कमेंट सेक्शन में आप लिख सकते हैं। Thank you.